नमस्कार दोस्तों अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी और रोंगटे खड़े कर देने वाली खबर Rajasthan से आ रही है। जरा सोचिए, एक महिला जो सिर्फ दो दिन बाद ही मां बनने वाली हो, उसका शव एक कुएं से बरामद किया जाए, अंदाजा लगाना ही मुश्किल है। लेकिन ऐसा हुआ है जयपुर के दूदू थाना इलाके में रहने वाली तेईस साल की ममता सिर्फ दो दिन बाद ही मां बनने वाली थी। सोमवार उनतीस मई को घर में नन्हा मेहमान आने वाला था। परिवार के लोगों को भी इसका पता था। नाना नानी और मामा मामी बच्चे के आगमन की तैयारी कर रहे थे, लेकिन इस बीच बच्चे को जन्म देने वाली मां भी चली गई और साथ में बच्चे को हमेशा के लिए दुनिया से दूर ले गई। दोस्तों आपको बता दें, वो नहीं चाहती थी कि उसका आने वाला बेटा घुट घुट कर जिए। दूदू में जो भयंकर घटनाक्रम हुआ है उसमें तेईस साल की ममता का प्रसव उनतीस या तीस मई को होने वाला था, लेकिन उसने प्रसव से पहले मौत को चुना। वे नहीं चाहते थे कि उसका बच्चा इतने तनावपूर्ण माहौल में पैदा हो, जहां न तो उसे अपने पिता का दुलार मिले, ना अपने दादा दादी का प्यार ही मिले। ममता नहीं चाहती थी कि बच्चा ऐसे माहौल में जन्म ले जहां उसके सामने पल पल घुट घुट कर मरने के सिवा कोई और चारा नहीं है। राजधानी जयपुर के ग्रामीण क्षेत्र से कल शनिवार को एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया था, जहां एक कुएं से पांच लाशें बरामद हुई थी, जिसमें तीन सगी बहनें और दो उनके मासूम बच्चे भी शामिल थे। अब घटना के 24 घंटे बाद पुलिस इस केस में कई चौंकाने वाले खुलासे कर रही है। पुलिस ने तीनों बहनों के पति और उनके ससुराल वालों के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। युवतियों ने मरने से पहले व्हाट्सएप पर स्टेटस भी बदला था, जिसमें उन्होंने लिखा था, अब ऐसे जीने से मरना ही बेहतर होगा। क्या दोस्तों यह ठीक था? आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य लिखें तथा चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि हर अपडेट।